So let's talk about the theorem in space. ठीक है, स्पेस में क्या थ्योरम है, चलिए आराम से सुने। थ्योरम इन अ प्लेन आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, अब थ्योरम इन अ स्पेस की बात कर रहे हैं। क्या है ये? ए बी सी अगर तीन non zero non coplanar vectors है, मैं लिख रहा हूं if A vector, B vector, C vector are three non zero non coplanar vectors, then any vector r vector can be expressed as a linear combination, as a linear combination, यानी r vector is equal to x a vector plus y b vector plus z c vector। आप आराम से सुनिए इस बात को, मैंने क्या कहा, अगर a vector, b vector, c vector तीन non zero non coplanar vectors हैं, नॉन जीरो और नॉन कोप्लानर यानी एक ही प्लेन में नहीं है, तो कोई भी आर वेक्टर स्पेस में it can be expressed as a linear combination of these vectors. ठीक उसी तरीके से जैसे आप किसी भी वेक्टर को x I cap plus y j cap plus z k cap लिखते हैं, तो वहां तो i cap j cap k cap भी क्या है, तीन वेक्टर्स हैं, ठीक है ना, जो कि नॉन कोप्लानर है, एक प्लेन में तो नहीं लाई कर रहे ना। और <coughs> एक्स वाई जेड उनका स्केलर मल्टीपल होता है। हमने वो स्टैंडर्ड हमने बात कर ली, हम ए बी सी कोई भी इन जनरल बात कर लेते हैं, ठीक है ना, ए बी सी वेक्टर्स कोई भी इन जनरल बात कर लेते हैं। जैसे कि अगर मैं आप सबके सामने बात करूँ कि i cap j cap k cap तो क्या है, आपस में तीनों परपेंडिकुलर होते हैं। अब A vector B vector C vector मैंने कहा ही नहीं कि वो परपेंडिकुलर है या नहीं है, मे बी और मे नॉट बी, ठीक है। आप इस बात को ऐसे समझें कि let us से मैंने एक ये <coughs> ये रहा कोई भी एक, जैसे हम I cap J cap K cap के लिए करते हैं, तो ये मैंने कोई भी एक इस तरीके से प्लेन का सिस्टम डेवलप कर रहा हूँ, आपके सामने लिख दिया, लेट अस से ये रहा, ठीक है ना। ज़रूरी नहीं है, मैंने नहीं कहा कि ये सारे परपेंडिकुलर हैं, ये A, A vector, B, B vector, C, C vector, ठीक है, यहां तक आ रही बात समझ में। <clears throat> तो अब यहां बात करें और आप आराम से सुनते चले मेरी बात, ध्यान से देखें। ये मैंने क्या करा, इस तरीके से इसको ज्वाइन कर दिया, लेट अस से मैंने इसको ज्वाइन कर दिया, इसको भी और इसको भी, ठीक। Let us say they have been joined in this manner, right. और <clears throat> इसी तरह मैंने ये भी, अभी देखते चलें what is going to be, तो फिर इसको भी ज्वाइन कर दिया, this one, this one and this one. तो मैं क्या बताना क्या चाह रहा हूं यहां से, आप ध्यान से सुने मेरी बात। ये ए वेक्टर इस डायरेक्शन में जा रहा है, बी वेक्टर इस डायरेक्शन में जा रहा है, सी वेक्टर इस डायरेक्शन में जा रहा है, ठीक है। अब हमने क्या किया यहां पर, हमने कहा ये जो पॉइंट है, let us say this point is P, ठीक है ना, and this represents R vector, this represents R vector. और ये पूरा का पूरा let us से ये ओ पॉइंट है, ये तो आगे तक चलता जा रहा है ए वेक्टर। अब यहां तक की बात करूं मैं, let us से ये स्केलर मल्टीपल होगा इसका, ये एक्स ए वेक्टर लिख लिया, और ये मैं बात करूं, ये मैंने वाई बी वेक्टर लिख लिया, और ये मैं बात करूं तो ये जेड सी वेक्टर लिख लिया। लिख सकता हूं ऐसा? कहने का मतलब क्योंकि यहां से लेकर के आगे तक ए वेक्टर तो कहां तक चल रहा है, it has not been defined by us, लेकिन यहां तक हमने कहा वो कि एक्स ए वेक्टर हो गया, क्योंकि एक वेक्टर अगर उसी दूसरे वेक्टर के ऊपर, मान लो ये एक वेक्टर है, अगर मुझे इसका इतना हिस्सा लेना है तो ठीक है, उसको अगर ये पूरा ए वेक्टर है तो इसको एक्स ए वेक्टर लिखा जा सकता है, ठीक है। चलो सही है बात यहाँ तक।
तो हम ये कहना चाह रहे हैं, ये जो आर वेक्टर होगा, this one I am talking about, इसका जो पोजीशन वेक्टर होगा, या इस आर वेक्टर को हम ऐसा लिख सकते हैं। आपको ये देख करके ज़रूर याद आया होगा, I cap, J cap, K cap की टर्म्स में अगर हम डिफाइन करते हैं, इन प्लेन प्लेन सिस्टम को डिफाइन करते हैं, तो आर वेक्टर को हम X I cap plus Y J cap plus Z K cap लिखते हैं। ठीक उसी तरीके से ये एक आर वेक्टर के हमने डिफाइन कर दिया, X A cap vector plus Y B vector plus Z C vector. मतलब आपके लिए आसान हो गया कि दुनिया में किसी भी वेक्टर को तीन नॉन कोप्लानर वेक्टर्स की टर्म्स में एक्सप्रेस करना, इसी को थ्योरम इन स्पेस कहा जाता है। ठीक है, अब अगर ये बात समझ में आई तो इसका एक छोटा सा एक क्वेश्चन करते हैं, उस क्वेश्चन या उस एग्जाम्पल के थ्रू आपको ज़्यादा बेहतर बात समझ में आएगी। जैसे कि मैं अगर लिखूं, लेट अस से क्वेश्चन है express the non coplanar vectors A vector, B vector, C vector in terms of B cross C, C cross A, A cross B. इनकी टर्म्स में non-coplanar vectors, express the non-coplanar vectors A, A, B, C in terms of B cross C, C cross A, A cross B. ठीक है ना, ये आपके सामने क्वेश्चन है। तो चलिए let us talk about this question. इसके सॉल्यूशन के बारे में बात करते हैं। क्या होगा इसका सॉल्यूशन, आराम से सोचो। देखो कि हम जानते हैं S T P A vector, B vector, C vector का जो स्क्वायर होता है उसकी value A cross B, B cross C और सी क्रॉस ए, इसका एस टी पी के बराबर होती है होती है। तो अब क्वेश्चन ने हमें कहा है A B C non coplanar है, सो देयरफॉर मैं लिख सकता हूं कि जो ए क्रॉस बी है, बी क्रॉस सी है और सी क्रॉस ए है, ये सारे के सारे नॉन कोप्लानर है। ये सारे के सारे क्या हैं, नॉन कोप्लानर है। क्योंकि ये सारे नॉन कोप्लानर हैं तो याद करो अभी हमने आर वेक्टर को in terms of A vector, B vector, C vector, यानी तीन नॉन कोप्लानर वेक्टर्स की टर्म्स में लिखा था। ठीक उसी तरीके से यारो A vector can be written as x times of A cross B plus y times of B cross C plus Z times of C cross A. Getting my point? यहां तक समझ आ रही है बात ये? <coughs> ठीक है, अगर ये बात समझ में आई तो इससे क्या निष्कर्ष निकला? अब अगर हम x जो स्केलर है हमने माने हुए हैं, x, y और z, इन सब की वैल्यू निकाल दें तो बन जाएगी बात। यही तो बोला गया है, express the known coplanar vectors in terms of these given vectors. तो सही है। अब हमने क्या करा, डॉट प्रोडक्ट ले लिया, डॉट विद ए वेक्टर ले लिया दोनों तरफ। उससे क्या होगा, यहाँ पर ए स्क्वायर बनेगा इज इक्वल टू ये वाला तो जीरो बन जाएगा ए डॉट करके, और ये भी जीरो बन जाएगा, और ये ए बी सी बन जाएगा, यानी y times of S T P A B C, यानी y की वैल्यू आ गई A square divided by S T P A vector B vector C vector. जैसे मैंने डॉट ए के साथ लिया, फिर डॉट बी के साथ लेंगे और डॉट सी के साथ लेंगे, राइट। ऐसा करते करते अपने पास y की भी वैल्यू आ गई, फिर z की वैल्यू आ जाएगी। Z की वैल्यू आप b के साथ डॉट लेंगे तो आपके पास a dot b upon S T P A B C आएगी। और इसी तरह x की वैल्यू आपके पास a vector dot c vector divided by S T P A vector B vector C vector, ये आ जाएगी। ठीक है क्या? तो एक्स वाई जेड आ गया, तो इसका मतलब जो इनिशियल इक्वेशन आपने ये मानी है, A vector can be written as A vector dot C vector of A cross B plus A square of B cross C plus A dot B of C cross A whole divided by S T P A B C. दिखने में लंबा चौड़ा बहुत आंसर नजर आ रहा है, लेकिन it was a cake walk because हमने बस ये इक्वेशन लिखनी थी और I am sure theorem in a plane के थ्रू ये क्वेश्चन, ये इक्वेशन समझ आ गए। फिर तो एक्स वाई जेड निकालना था, dot with A dot with B dot with C लेकर के, और आपके पास दोस्तों ये आंसर आ गया। तो I am sure theorem in a space आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आ गई है विद दिस एग्जाम्पल।